Welcome to diwakarphysics। चलिए हम इस वीडियो में thickglassplate के बारे में सीखेंगे, diagram बनाएंगे और उसमें ICSE में और क्या-क्या क्वेश्चन पूछ सकते हैं वो हम डिस्कस करेंगे। ठीक है, तो चलिए हम, अ, इस diagram को शुरू करें। तो यहाँ पर, अ, ऑब्जेक्ट पी ले लीजिए और ये thickglassplate है, ठीक है, और एक्चुअली thickglass mirror है। तो एक साइड में क्या होगा, सिल्वरिंग किया रहेगा, पेंटेड किया रहेगा। और आप देख सकते हैं यहाँ पर ऑब्जेक्ट लिया मैंने, है ना, तो यहाँ से एक ऑब्लिक रे ले लीजिए, कोई भी एक रे ले लीजिए। तो यहाँ पर क्या होगा, सबसे पहले आपको नॉर्मल ड्रॉ करना है। तो क्या होगा, पहले आपको पार्शियल रिफ्लेक्शन दिखाना है, ठीक है, पार्शियल रिफ्लेक्शन। तो जब भी एक ट्रांसपेरेंट सरफेस में जाता है तो कुछ लाइट जो है, आ, वो रिफ्लेक्ट करता है और ज़्यादा से ज़्यादा लाइट जो है वो रिफ्रैक्ट करेगा। तो ये एयर है, ये ग्लास है, रेयरर टू डेंसर मीडियम, तो ये टूवर्ड्स द नॉर्मल। तो compare to the original direction ये जाएगा नॉर्मल की तरफ। ये अभी यहाँ पर क्या होता है, जो, आ, पार्शियल रिफ्लेक्शन से जो जाता है वो लाइट कम रिफ्लेक्ट होगा। जैसे मान लीजिए ये 100 जूल होगा तो ये यहाँ पर आप ले सकते हैं 10 जूल या 5 से 10 जूल ले सकते हैं। ये एग्जांपल है, आपको एक ड-, आप जब भी diagram बनाएंगे तो ये लिखने का ज़रूरत नहीं है, ये आपके स-, आपको समझाने के लिए मैं बता रहा हूँ एग्जाम्पल। तो इधर कितना लाइट गया, 90 जूल, है ना, तो ये रे कैरी कर रहा है 90 जूल, ज़्यादा से ज़्यादा रे क्या एनर्जी कैरी कर रहा है। अभी यहाँ क्या करेंगे, फिर नॉर्मल ड्रॉ करेंगे और ये जो मिरर है अब ये रिफ्लेक्ट करेगा, तो इसलिए angle of incidence is equal to angle of reflection. तो ये एंगल मेजर कीजिए और इधर सेम एंगल बनाइए। तो ये आ गया। अभी यह कुछ एनर्जी एब्जॉर्ब हो सकता है, मान लीजिए 2 जूल एनर्जी एब्जॉर्ब हो गया, है ना, तो इधर आ गया 88 जूल, 88 जूल इधर आ गया। ये एग्जाम्पल है। अभी ये फिर ये ट्रांसपेरेंट सरफेस में आ गया, तो हम नॉर्मल ड्रॉ करेंगे। फिर ये क्या करेगा, ग्लास से एयर में जा रहा है, तो ये अवे फ्रॉम नॉर्मल जाएगा, तो इसलिए इसके साथ पैरेलल बना दीजिएगा, आपको आसानी के लिए बता दे रहा हूँ। इसके साथ ये पैरेलल बना दीजिए, तो ये अवे दिखाई देगा, तो सही रहेगा।
और इधर जो, अ, रिफ्रैक्ट होगा, तो जैसे यहाँ पर रिफ्लेक्शन हुआ था पार्शियल रिफ्लेक्शन, तो यहाँ भी पार्शियल रिफ्लेक्शन होगा, देखिए। लेकिन पार्शियल रिफ्लेक्शन बहुत कम एनर्जी जा रहा है। जैसे यहाँ टेन परसेंट मैंने लिया तो यहाँ भी यदि टेन परसेंट लेते हैं तो ले लीजिए नाइन जूल इधर चला गया, तो मैक्सिमम जो है, अ, सेवेंटी नाइन जूल यहाँ पर आ गया। देखिए तो ये, ये रे कैरी कर रहा है टेन जूल, ये रे कैरी कर रहा है सेवेंटी नाइन जूल। अभी यहाँ पर क्या होगा, अभी फिर यही स्टेप फॉलो करना, और ज़्यादा टेंशन नहीं, सेम स्टेप फॉलो करना। ये नॉर्मल ड्रॉ कीजिए, आई मेजर कीजिए, आर उस साइड में बना लीजिए, सेम एंगल, ये सेम एंगल होना चाहिए, रिफ्लेक्शन हो रहा है तो सेम। अभी ये नाइन जूल आ रहा है तो मान लो यहाँ वन जूल एब्जॉर्ब हो गया तो ये एट जूल आ गया इधर, तो एट जूल में से वन जूल यदि रिफ्लेक्ट करेगा पार्शियल रिफ्लेक्शन, तो सेवन जूल इधर जाएगा रिफ्रैक्शन, क्योंकि ट्रांसपेरेंट सरफेस है, अवे फ्रॉम नॉर्मल जाए, इसके साथ पैरेलल बनाइए, तो ये हो गया सेवन जूल। बस इतना ही है आपका डायग्राम बनाना। तो तीन रे आपने बना दिया, बस और बनाने का ज़रूरत नहीं है। अभी यहाँ पर हम देख सकते हैं इमेज कैसे बनाएंगे। अभी इमेज बनाने के लिए दो रे को इंटरसेक्ट करके दिखाना ज़रूरी है, दे अपीयर टू इंटरसेक्ट और एक्चुअली इंटरसेक्ट, है ना। तो इसलिए यहाँ मैं क्या करूँगा, एक नॉर्मल रे ड्रा करूँगा। तो नॉर्मल होने से ये सीधा जाएगा, अनडेविएटेड जाएगा। फिर ये मिरर में भी नाइन्टी डिग्री हो रहा है, तो ये रिफ्लेक्ट बैक करेगा, it will be reflected back, same angle, zero degree reflection. तो ये आ गया। फिर ये नाइन्टी डिग्री में आ रहा, तो ये इधर आ गया। तो अभी ये रे सीधा इधर जा रहा है, ये रे उधर जा रहा है, है ना, ये रे इधर जा रहे हैं ये, तो ये तो मिलेंगे नहीं कभी, है ना, तो डाइवर्जिंग है। तो इसलिए क्या करेंगे, इसको एक्सटेंड करेंगे। तो स्केल लगाइए, जिस डायरेक्शन में आपने ड्रॉ किया है उसी डायरेक्शन में स्केल लगाना है और स्केल लगा के एक्सटेंड करना। तो देखिए ये पहला रे के लिए पहला इमेज आ गया I one. फिर इसको भी एक्सटेंड कीजिए सेम स्केल लगा के। एक्सटेंशन के टाइम में ऐसा नहीं होना चाहिए, ये इधर डायरेक्टेड है, हाँ, ये और इधर एक्सटेंड किया, तो जिधर डायरेक्शन है उधर ही बैक करना, ऐसे, तो ऐसे ऐसे नहीं करना, ये सेम डायरेक्शन में जाना चाहिए। तो ये मिस्टेक होता है, आप ध्यान दीजिएगा।
तो आइए यहाँ पर इसको एक्सटेंड कर सकते हैं। तो ये आई टू, ये अंदर बनेगा बाहर बनेगा, चिंता मत कीजिए, इसी लाइन में बनेगा। फिर ये भी सेम पैरेलल बनाइए, तो ये I three बन। अभी फ-, फर्स्ट इमेज जो बनेगा कितना एनर्जी से बन रहा है, देखिए ये टेन जूल एनर्जी से इमेज बन रहा है, यानी कि first image is formed by ten joule energy. Second image देखिए ये सेवेंटी नाइन जूल से बन रहा है। और थर्ड इमेज आप देख सकते हैं ये सेवन जूल। अब जो फोर्थ इमेज आएगा ये, ये देखिए वन जूल है इसमें। अब वन जूल यहाँ एब्जॉर्ब होगा, फिर यहाँ पार्शियल रिफ्लेक्शन होगा, फिर क्या होगा ये लेस देन वन जूल। तो फोर्थ इमेज ज़रूरत नहीं है, लेकिन मैं less than one, less than one joule concept समझने के लिए इम्पोर्टेंट। तो अभी कौन सा रे कैरीज मैक्सिमम एनर्जी और which image is formed with the maximum energy, है ना, तो वो है second image. So second image is the brightest, second image is the brightest. चलिए, तो ये पॉइंट है, which image is the brightest, second image is the brightest. How many images are formed. अब इसको हम ऐसे रिफ्लेक्ट करते जाएँगे करते जाएँगे और भी रेज होंगे, तो infinite images are formed, infinite images are formed. तो इसलिए मल्टीपल इमेज बनने के कारण तो जो इमेज आप, आ, देखेंगे तो आपका बहुत सारा इमेज बन जाएगा, है ना, with different intensity, different brightness. तो आप, आ, if you stand before this, this type of mirror, thick mirror, तो आपका बहुत सारा इमेज दिखाई देगा, तो क्लियर आपको समझ में नहीं आएगा। इसलिए the looking glass is thin glass. तो लुकिंग ग्लास है यानी कि मिरर जो हम लोग यूज़ करते हैं is thin, thin glass sheet. तो looking glass should be thin glass sheet. Thin क्यों? So that multiple images are not form, है ना। यहीं से जो थिन लेंगे तो क्या होगा, तो यहीं से इमेज बनते हैं, तो ओवरलैप हो जाएगा, तो हमको मल्टीपल इमेज दिखाई नहीं देगा। इसलिए थिन ग्लास शीट यूज करते हैं फॉर द लुकिंग ग्लास। तो ये तीन क्वेश्चंस एक्स्ट्रा आ सकते हैं और diagram तो है ही, तो diagram आपको बनाना है और ये क्वेश्चंस एडिशनल पूछ सकते हैं।
अभी हाँ, यहाँ पर DIAGRAM देखने से बहुत कॉम्प्लिकेटेड लगता है, तो लेकिन आपको ऐसा नहीं सोचना है। आपको ऑब्जेक्ट से लेके पहला रे, पहला सरफेस में क्या करना वो ध्यान दीजिए, ठीक है। फिर सेकंड सरफेस में क्या करना है, फिर थर्ड सरफेस, थर्ड टाइम में यहाँ पर क्या करना है, जैसे यहाँ हुआ था यहाँ भी ऐसे ही होगा, तो वही चीज़ रिपीट हो रहा है। तो आप वो करते जाइए पॉइंट वाइज, तो आपका DIAGRAM कंप्लीट हो जाएगा। ओवरऑल देखेंगे एक साथ तो वही बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड, लेकिन आपको एक एक पॉइंट पे, एक एक सरफेस पे क्या हो रहा है वो करते जाना है, बनाते जाना है, तो आपका DIAGRAM बन जाएगा। और ये जो 100 जूल 10 जूल ये लिखने का ज़रूरत नहीं है। तो वाई सेकेंड इमेज ब्राइटेस्ट ये भी पूछ सकता है, why? Because second image is formed by the first refracted ray which carries the maximum light, maximum energy. So second image is formed by the first refraction, first refraction, first refracted ray which carries the maximum energy. ठीक है, तो ये हो गया, आ, QUESTIONS और DIAGRAM। तो अभी ये वीडियो देखने के बाद आप क्या करेंगे, आप खुद ही ड्रॉ कीजिए और फिर से कुछ पॉइंट समझ में नहीं आया तो फिर से देखिए, तो आपको अच्छे से इसको प्रैक्टिस हो जाएगा। Thank you.